नमस्कार, मैं हूं simran और आप देख रहे हैं news bake. Bikini killer की हुई रिहाई। जी हां, 20 साल बाद जेल से बाहर आ गया है charles sobhraj. Nepal के सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को यह फैसला सुनाया कि charles sobhraj को जेल से रिहा किया जा रहा है। हम आपको बता दें कि बीते शुक्रवार को ही charles sobhraj को जेल से रिहा किया गया है। पिछले 20 सालों से Nepal पुलिस की गिरफ्त में था charles sobhraj. अब शुक्रवार को उसे छोड़ दिया गया है। charles sobhraj को bikini killer के नाम से भी जाना जाता है। पुलिस की माने तो charles sobhraj ने 1970 और 1980 के दशक में कई हत्याएं की हैं। हम आपको बता दें कि 78 साल का charles sobhraj France का एक निवासी है। चार्ल्स पर पूरे Asia में लगभग 20 से ज़्यादा हत्या का आरोप है। यही नहीं, Nepal में उसे इसलिए पकड़ा गया था क्योंकि उसने दो लड़की की हत्याएं की थी, जिसके बाद 2003 में उसे Nepal पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। लेकिन अब उसकी बढ़ती उम्र और अच्छे व्यवहार को ध्यान में रखते हुए Nepal के सुप्रीम कोर्ट ने उसे रिहा करने का फैसला सुना दिया है। हम आपको यह भी बता दें कि सिर्फ यही नहीं, चार्ल्स ने Thailand में 1972 में कुल 5 लड़कियों की हत्या की थी, जिसके बाद से ही उसका नाम bikini killer पड़ा था। इसके बाद Thailand में उसे फांसी की सज़ा मिलना मुमकिन ही था, लेकिन वहां के कानून के अनुसार उसे यह सज़ा 20 सालों के भीतर मिलनी चाहिए थी, जिसका फ़ायदा उठाकर चार्ल्स वहां से भाग निकला। अब वह पकड़ा गया भारत में, जहां उसे दिल्ली की तिहाड़ जेल में रखा गया। यहां उसे 1986 तक रखा गया था। इसके बाद उसे रिहा कर दिया गया था। यही नहीं, charles sobhraj फिल्मी जगत की दुनिया में एक बहुत ही पसंदीदा किरदार के रूप में देखा गया है। इसके ऊपर कई वेब सीरीज और फिल्में भी बनाई गई हैं, जैसे कि 2015 में एक फिल्म आई थी मैं और चार्ल्स। इस फिल्म में रणदीप हुड्डा ने charles sobhraj की भूमिका निभाई थी। इस फिल्म के अंदर charles sobhraj के जीवन के सभी पहलू दिखाए गए थे, जिसके साथ ही उसके तिहाड़ जेल से भागने की तैयारी भी दिखाई गई थी। अब हम आपको यह बता दें कि 2004 में एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई गई थी, जिसका नाम था Sobhraj how to be a friend with serial killer, जो कि जॉन वेलमन ने बनाई थी और इसमें भी sobhraj के सभी जीवन के पहलुओं को दर्शाया गया था। अब 19 साल बाद जब sobhraj जेल से बाहर आ गया है तो उसका कहना है, उसका दावा है कि उसने ऐसा कोई काम नहीं किया जिसकी वजह से उसे इतनी सज़ा दी गई थी। उसने यह भी कहा है कि जब उसे serial killer के नाम से पुकारा जाता है तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। ऐसी ही और खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल news bake को। धन्यवाद।